हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UPPSC नर्स भर्ती 2023। दोस्तों, UPPSC से 2240 पदों पर नर्सिंग ऑफिसर मेल फीमेल की वैकेंसी आ चुकी है। दोस्तों, आज की डेट में दो बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। दोस्तों, मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि सर आप जो है UPPSC नर्सिंग ऑफिसर बोलो, तो इस तरीके से मैं यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर बोलने वाला हूँ। तो नर्सिंग ऑफिसर भर्ती आज से करे आवेदन। नर्सिंग ऑफिसर भर्ती के लिए आज से शुरू होंगे आवेदन। यह आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। जैसा कि दोस्तों, इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन ट्वेंटी अगस्त को आ चुका है। अब यहाँ पे देखोगे तो आप लोग जो हैं आज से ऑनलाइन शुरू हो जाएगी और आप लोग 21 सितंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। तो आज की डेट में अमर उजाला और हिंदुस्तान ई पेपर में ये दो कटिंग यहाँ पे पब्लिश की गई है, जिसमें बताया गया है। और इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे एक अपडेट जो है बताया गया है कि कई दूसरी भर्तियों के विज्ञापन भी जल्द। तो जो दूसरी विज्ञापन है आयुर्वेद नर्सिंग ऑफिसर का, उनके लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है। उनके लिए भी दोस्तों बहुत ही जल्द विज्ञापन आने वाला है, तो आपके लिए भी यहाँ पे अपडेट जो है देने वाले हैं। तो आज इस कटिंग के बारे में सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अभी आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए आपको लेके चलते हैं कटिंग पर, बात करेंगे सबसे पहले प्रूफ के बारे में। इसके बाद दोस्तों इस कटिंग की सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए, मैं आपको सबसे पहले प्रूफ यहाँ पे दिखाऊंगा। जैसा कि देख सकते हैं, स्टाफ नर्स भर्ती के लिए आज से शुरू होंगे आवेदन। महिला के दो हज़ार उनहत्तर और पुरुष के एक सौ इकहत्तर पदों पर UPPSC करेगा भर्ती, यहाँ पे देख सकते हैं। और जैसे ऊपर जाओगे तो ये आप लोग देखिए अमर उजाला प्रयागराज सिटी, यहाँ पे देखिए अमर उजाला प्रयागराज, सोमवार 21 अगस्त 2023, पेज नंबर 6। तो पेज नंबर 6 पर यहाँ पे जो है आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है। आज है मंडे 21 अगस्त और आज के न्यूज़पेपर में यह इन्फॉर्मेशन जो है पब्लिश की गई है। नर्सिंग ऑफिसर भर्ती के लिए आज से शुरू होंगे आवेदन। तो चलिए दोस्तों इस कटिंग को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे साफ-साफ बताया जा रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी। अमर उजाला स्टाफ नर्स पुरुष महिला परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 21 अगस्त से शुरू होने जा रही है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UPPSC की वेबसाइट पर सोमवार को भर्ती का विस्तृत विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण विभाग के तहत स्टाफ नर्स पुरुष के जो है 171 पदों पर और स्टाफ नर्स महिला के दो हज़ार उनहत्तर पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि और ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि 21 सितंबर 2023 निर्धारित की गई है। विस्तृत विज्ञापन में ऑनलाइन आवेदन करने एवं शुल्क जमा करने की प्रक्रिया, जाति प्रमाण पत्रों का प्रोफार्मा, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के विषय एवं पाठ्यक्रम, परीक्षा केंद्रों के जिलों के नाम, आरक्षण एवं आयु में छूट के संबंध में निर्धारित महत्वपूर्ण निर्देश आदि जो है उपलब्ध रहेंगे। आयोग के सचिव के अनुसार अभ्यर्थी विस्तृत विज्ञापन देखने एवं अर्ह होने के बाद ही आवेदन करें। चयन के लिए अभ्यर्थियों को 1 जुलाई 2023 को 21 वर्ष की आयु जो है अवश्य पूरी करनी चाहिए और 40 वर्ष से अधिक आयु का नहीं होना चाहिए। यानी कि अभ्यर्थियों की जो जन्म है, जो जन्म तिथि है 2 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी से पूर्व और 1 जुलाई 2002 के बाद का नहीं होना चाहिए। दिव्यांगजन की अधिकतम आयु जो है 55 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी उनका जन्म जो है 2 जुलाई 1968 से पूर्व का नहीं होना चाहिए। ऑनलाइन आवेदन करने और परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 21 सितंबर दोस्तों रखी गई है। आगे बताया जा रहा है कई दूसरी भर्तियों के विज्ञापन भी जल्द, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। प्रयागराज UPPSC ने बीते दिनों विभिन्न भर्तियों के संभावित विज्ञापनों के बारे में सूचना जारी की थी, जिनमें सहायक नगर नियोजक के 24 पदों पर, स्टाफ नर्स पुरुष महिला के 2240 पदों पर, स्टाफ नर्स आयुर्वेद पुरुष महिला के 300 पदों पर एवं भूतत्व एवं खनिकर्म विभाग में सहायक रसायन के दो पदों, उत्तर प्रदेश आयुष होम्योपैथी विभाग में होम्योपैथी चिकित्सा अधिकारी के 54 पदों, उत्तर प्रदेश आयुष होम्योपैथी विभाग में विभिन्न विषयों में होम्योपैथिक प्रोफेसर के 27 पदों और प्रशिक्षण प्रभाग राज्य नियोजन संस्थान में उपनिदेशक के एक पद पर भर्ती शामिल है। इन सभी भर्तियों के लिए अगस्त के दूसरे सप्ताह में विज्ञापन संभावित थे। अगस्त का दूसरा सप्ताह बीत चुका है। इनमें से सहायक नगर नियोजक परीक्षा 2023 का विज्ञापन जारी किया जा चुका है और staff nurse clear staff nurse पुरुष महिला परीक्षा 2023 का विज्ञापन सोमवार को जारी हो जाएगा। बाकी भर्तियों के विज्ञापन भी जल्द ही जारी होने की उम्मीद है। तो जो अन्य यहाँ पे भर्तियाँ हैं जैसे कि नर्सिंग स्टाफ नर्स आयुर्वेद पुरुष महिला या नर्सिंग ऑफिसर पुरुष महिला आयुर्वेद का जो विज्ञापन है, अभी इसका सबसे पहले शॉर्ट नोटिफिकेशन आएगा और यह शॉर्ट नोटिफिकेशन जो मुझे अपडेट मिल रही है 25 अगस्त तक आएगा। क्लियर है? जी हाँ। बाकी इसके बारे में बिल्कुल ऑफिशियली अपडेट मेरे पास अभी नहीं है, जैसे आएगा तो एक या दो दिन में मैं वीडियो बना दूंगा, थोड़ा वेट करिए। आयुर्वेद नर्सिंग पुरुष महिला वालों थोड़ा वेट करिए। क्लियर है? बाकी मैंने इस कटिंग के बारे में ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। यही इन्फॉर्मेशन अमर उजाला न्यूज़पेपर में पब्लिश की गई है। चलिए एक झलक मैं आपको हिंदुस्तान ई पेपर कटिंग दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देखिए, हिंदुस्तान ई पेपर में यह इन्फॉर्मेशन पब्लिश की गई है और यहाँ पे बताया जा रहा है स्टाफ नर्स आज से करे आवेदन। तो स्टाफ नर्स भर्ती आज से करे आवेदन, पुरुष के 171 और महिला के 2069 पदों पर की जाएगी भर्ती। आयोग आज जारी करेगा भर्ती के लिए विस्तृत विज्ञापन और आज से ही आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे भी वही इन्फॉर्मेशन दी गई है, सारी इन्फॉर्मेशन दोनों सेम है, तो ये आप लोग चेकआउट एक बार कर लो। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कहाँ पे आपका विज्ञापन आएगा। विस्तृत विज्ञापन आपका किस वेबसाइट पर आएगा, कैसे डाउनलोड करना है, चलिए मैं वीडियो के लास्ट में दिखा देता हूँ। तो चलते हैं UPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे UPPSC की वेबसाइट ओपन हो चुकी है। दोस्तों UPPSC प्रयागराज की होम पेज है। Uttar Pradesh public service commission Monday 21 अगस्त 2023 7:47 टाइमिंग यहाँ पे चल रही है, आप लोग चेकआउट कर लेना। यहाँ पे आप लोग जैसे आओगे तो यह दोस्तों UPPSC Uttar Pradesh public service commission का होम पेज है और इस पेज पर आने पर यहाँ पे नोटिफिकेशंस का ऑप्शन शो कर रहा है, ये आप लोग देख सकते हैं। एडवर्टीजमेंट्स या नोटिफिकेशंस का यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है। इसके नीचे न्यू करके ऑप्शन शो कर रहा है ऑल नोटिफिकेशंस, तो इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो इस तरीके से नई पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। दोस्तों इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पे आ सकते हो। इस पेज पर जैसे आप लोग आओगे तो आज दोस्तों सुबह 10 से 11 बजे के बीच में या सुबह जो है 10 से 12 बजे के बीच में यहाँ पे एक और ऑप्शन आ जाएगा नर्सिंग के लिए। नर्सिंग ऑफिसर मेल फीमेल 2240 पदों पर जो परमानेंट भर्ती आ रही है इसी पेज पर आ जाएगी और इस पेज पर जो आपको देखने को मिलेगी 2240 पदों पर जो नर्सिंग पुरुष महिला की वैकेंसी है उसका विज्ञापन यहाँ पे मिल जाएगा। सब कुछ डेट रहेगा, यहाँ पे स्टार्टिंग डेट रहेगा, फॉर्म सबमिशन डेट रहेंगी, यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन की ऑप्शन रहेंगे, अप्लाई नाउ का भी ऑप्शन रहेगा, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग फॉर्म को भी अप्लाई कर सकते हो। तो बहुत ही जल्द जो है आज सुबह 10 से ग्यारह, ग्यारह बजे के बीच में या सुबह 10 से 12 बजे के बीच में यहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएगा। धन्यवाद।